Hello everyone, welcome to my channel and how are you? How are you? ये हम सबसे पूछे जाने वाले सबसे ज़ादा आम सवालों में से एक है. किसी से भी मुलाकात पर सबसे पहले यही पूछा जाता है और इसी का जवाब देना होता है. लेकिन कई बार, कई situations में हमें ये बहुत साधा सा लगता है. और हम सोचते हैं कि इस साधे से जवाल और साधे से जवाब को कुछ interesting तरीके से कैसे किया जाए. तो आज के वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं. देखते हैं How are you को बोलने और उसके जवाब देने की कुछ creative तरीके. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं. तो अगर आपको किसी से पूछना है How are you और आप चाहते हैं कि आप थोड़ा creative तरीके से पूछें, तो आप इन प्रेजिस का इस्तिमाल कर सकते हैं और अपने conversation को interesting बना सकते हैं. आप बोल सकते हैं How is everything? यानि कैसा है सब कुछ? How is it going? कैसा चल रहा है? How are things? सब कुछ कैसा है? What's new? क्या नया चल रहा है? You alright? क्या तुम ठीक हो? How are you doing? तुमारा हाल चाल कैसा है? How have you been? मतलब आप कैसे हैं? Are you well? आप ठीक तु हैं? तो ये थे कुछ phrases जिने आप How are you की जगह पर किसी का हाल चाल पूछने के लिए use कर सकते हैं. अब देखते हैं कि How are you का जवाब देने के लिए आप कौन-कौन से creative phrases का इस्तिमाल कर सकते हैं. अगर आप किसी से बोलना चाहते हैं I am fine तो उसकी जगह पर आप use कर सकते हैं I am good या फिर pretty good या फिर I am well. इसके अलावा अगर आप okay-okay सा feel कर रहे हैं तो आप बोल सकते हैं I am okay, not too bad, same old, same old, yeah, all right, I am alive. I am alive को कई सारे लोग मजाग के तौर पर भी इस्तिमाल करते हैं लेकिन कुछ situations में ये भी interesting हो सकता है. अब अगर आप बहुत अच्छा फील कर रहे हैं तो आप बोल सकते हैं absolutely wonderful, better than good, I am great, I have never been better. अब अगर आपका mood बहुत अच्छा नहीं है या फिर आपका दिन अच्छा नहीं गुजरा तो आप इन phrases का use कर सकते हैं. I am hanging in there, इसका मतलब होता है कि आपका दिन बहुत अच्छा नहीं गुजरा, I have been better, इसका मतलब ये है कि आप पहले अच्छे थे लेकिन आज कल कुछ ठीक नहीं जाल रहा, इसका indirect मतलब ये भी होता है कि आप सामने वाले को अपनी problem बताना चाहा रहे हैं. अब अगर कोई आप से पूछे what's up और आपका mood अतना अच्छा नहीं हो तो आप कह सकते हैं nothing much या not a lot. तो ये थे अलग-अलग situations में how are you को बोलने और respond करने के कुछ creative तरीके. इसी तरह की videos को देखने के लिए हमारे channel को subscribe कीजिए and मिलते हैं अगली video में तब तक के लिए take care.